नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। राहुल गांधी इन दिनों कर्नाटक में चुनाव प्रचार कर रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में 40% कमीशन का मुद्दा भी उठा रहे हैं, लेकिन वो अपने गिरावा में झांक कर नहीं देख पा रहे हैं कि जितने भी कांग्रेस के बड़े नेता हैं वो सब के सब करप्शन में संलिप्त हैं, सब के सब करप्शन के जाल में फंसे हुए हैं। और ये सारे बड़े-बड़े नेताओं में से आधा से ज्यादा तो करप्शन के चार्जेज में बेल पर बाहर चल रहे हैं। यानी कि भ्रष्टाचार का इतना बड़ा महासागर है कांग्रेस कि वहां पर कांग्रेस जहां दिखेगी वहां पर करप्शन का भी नाम आएगा। कुछ इसी तरीके से राहुल गांधी के सबसे चहेता नेता जो कर्नाटक के हैं वो है डीके शिवकुमार। और डीके शिवकुमार और राहुल गांधी की कंपनी की फंडिंग, ये दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, जिसके लिए ईडी ने कुंडली खोद खोद कर निकाल ली है कि कैसे डीके शिवकुमार और डीके सुरेश ने राहुल गांधी की company Young Indian Private Limited को फंडिंग दी। और डीके शिवकुमार की संपत्ति का जिक्र करते हुए तो किसी की भी जुबान लड़खड़ा जाए, क्योंकि एक नेता जो कि 35 सालों से राजनीति में है, कई बार मंत्री रह चुका है और इसे जो एक समाज सेवा की तरह बताता है, उसकी संपत्ति 1214 करोड़ रुपया है। और ये 1214 करोड़ रुपया कैसे इकट्ठा किया गया और इसमें डीके शिवकुमार के ऊपर कितने केसेस लदे हुए हैं और किस तरीके से डीके शिवकुमार और उनके भाई डीके सुरेश दोनों ने राहुल गांधी की company Young Indian Private Limited को पैसा दिया, जिसके लिए ईडी जांच कर रही है, दोनों से पूछताछ भी की है, 10 साल के इसके ट्रांजैक्शन का हिसाब मांगी है। और वो नेशनल हेराल्ड में जो 5000 करोड़ का घोटाला हुआ उसमें कैसे इन्वॉल्व हैं, ये सारे के सारी जानकारी अब सामने आ रही है। और इसके बाद भ्रष्टाचार के ऊपर एक तगड़ा एक्शन लेने की तैयारी भी की जा रही है, क्योंकि डीके शिवकुमार अभी कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हैं और राहुल गांधी ने कर्नाटक के दूसरे नेताओं को दरकिनार करके डीके शिवकुमार को कमान सौंपी है। 2020 से ही वो कर्नाटक के प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं और इस बीच दूसरे जो उनके विरोधी हैं सिद्धारमैया जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं वो भी उनके खिलाफ हैं, लेकिन फिर भी राहुल गांधी उन गुटबाजियों से अनजान नहीं होते हुए भी डीके शिवकुमार के ऊपर दांव क्यों खेल रहे हैं, इसका खुलासा तो आगे करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये देखते हैं कि डीके शिवकुमार के पास 1214 करोड़ की संपत्ति कहां से आई, क्योंकि 1214 करोड़ कोई छोटी मोटी रकम नहीं है और एक नेता के लिए जो तीन तीन बार मंत्री रह चुका है प्रदेश में और उसी समय उसकी संपत्ति में सबसे ज्यादा इजाफा हुआ है जब जब वो कर्नाटक का मंत्री रहा है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि करप्शन के इस जाल में फंसे हुए डीके शिवकुमार को राहुल गांधी इतना तवज्जो क्यों दे रहे हैं। उन्होंने जिस तरीके से अपनी पूरी संपत्ति का ब्यौरा जारी किया है और उसमें यह भी बताया है कि डीके शिवकुमार के ऊपर 227 करोड़ रुपए का इनकम टैक्स का बकाया है। वो 2019 में सितंबर के महीने में गिरफ्तार भी किए गए और अक्टूबर में बेल पर बाहर आ गए, क्योंकि बेल के खेल में हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तो हमेशा से एक शील्ड का काम करता रहा है और इन लोगों के ऊपर जितने मुकदमे चल रहे हैं, एक मुकदमा तो आय से अधिक संपत्ति का है, दूसरा मुकदमा इनकम टैक्स वायलेशन का है और तीसरा मुकदमा जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है मनी लॉन्ड्रिंग का। तो डीके शिवकुमार ने जो 1214 करोड़ की संपत्ति का ब्यौरा दिया है उसमें से सबसे ज्यादा जो इसकी कमाई का जरिया है वो एक मॉल है जिसका नाम ग्लोबल मॉल है। और ग्लोबल मॉल का ये सारा का सारा खेल जिसमें 800 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति डीके शिवकुमार की है और कुछ वैसा ही डीके सुरेश की भी है जो कि अभी सांसद हैं, उनके भाई भी हैं। और इन दोनों की संपत्तियों को मिला दिया जाए यानी डीके शिवकुमार के पूरे परिवार की संपत्ति, तो ये 3000 करोड़ के आसपास आएगा। इसीलिए राहुल गांधी को फंड करने वाले ये दोनों भाई भी राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। कर्नाटक के पॉलिटिक्स में अभी राहुल के सबसे चहेते बने हुए हैं। जो सामने आई है बात उसमें यह पता चला है कि जो ग्लोबल मॉल है जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत डीके शिवकुमार ने किया, वो मेहनत 2004 में किया। 2004 में इसके लिए जमीन खरीदी गई, औने पौने दामों में जमीन खरीदी गई, क्योंकि 2004 में डीके शिवकुमार मंत्री थे। उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 2004 तक जो सरकार कांग्रेस की थी उसमें ये मंत्री रहे थे और मंत्री रहते हुए इन्होंने एक बड़ा प्लॉट खरीदा जिस पर मॉल बनाना था और उसके बाद ये धीरे-धीरे उस पर कंस्ट्रक्शन करते गए। इसके जो पूरी प्रॉपर्टी जमीन थी उसमें से 90% हिस्सा जो था वो डीके शिवकुमार का, यानी कि 5 लाख स्क्वायर फीट की जमीन डीके शिवकुमार की थी। और उसमें उसके बाद जो करीब 6 लाख जो बेसमेंट का एरिया था स्क्वायर फीट का, वो उसमें डीके शिवकुमार और डीके सुरेश जो उनके भाई हैं, कांग्रेस के सांसद हैं, उनके भी महत्वपूर्ण योगदान था। दोनों को मिलाकर वो जमीन खरीदी गई थी। अब ये जो जमीन खरीदी गई उस पर मॉल डेवलप किया गया और उस मॉल डेवलप करने में इन्होंने दूसरी बार इसका इस्तेमाल किया, यानी जब फिर से ये मंत्री बने तो इनकी संपत्ति में इजाफा तेजी से हुआ। यानी कि 2013 से 18 तक की जो सरकार थी जिसके मुख्यमंत्री सिद्धारमैया थे, उस समय डीके शिवकुमार भी मंत्री हुआ करते थे। वो उनके पास जो मंत्रालय थे उन मंत्रालयों में पहले तो एनर्जी था और उसके बाद उनको मेडिकल एजुकेशन भी दिया गया। लेकिन इस दौरान जो 5 साल तक वो मंत्री रहे, इनकी संपत्ति 150 गुना नहीं बल्कि 250% बढ़ गया, यानी 589 करोड़ इन्होंने 5 साल के अंदर कमाया। यानी हर साल 100 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति इन्होंने अर्जित की जब ये मंत्री कर्नाटक में थे। और अब राहुल गांधी की बात करते हैं, क्योंकि इन्होंने जो 1214 करोड़ रुपए की संपत्ति कमाई है और इसके पूरे परिवार की संपत्ति जो 3000 करोड़ के आसपास है, उसमें राहुल गांधी का भी शेयर है, क्योंकि ये लिंक ईडी ने जोड़ा है और इस लिंक के साथ ही डीके शिवकुमार को गिरफ्तार भी किया गया था। क्योंकि जब लगातार डीके शिवकुमार के ऊपर इनकम टैक्स वायलेशन का चार्जेस लगे और पता चला कि 100 नहीं बल्कि 227 करोड़ की संपत्ति जो है इन्होंने छुपा के रखी है। 227 करोड़ तो इनकम टैक्स का बकाया इसके ऊपर है और ये देने से इनकार कर रहा है, क्योंकि ये प्रॉपर्टी को इधर से उधर मोड़कर इनकम टैक्स छुपाने की कोशिश में लगा हुआ है। तो उसके बाद इनके कई प्रीमाइसेस पर छापे पड़े, करीब करीब 70 प्रीमाइसेस पर जो डीके शिवकुमार और डीके सुरेश से जुड़े हुए थे उसके ऊपर छापेमारी की गई और उसमें दिल्ली के 2 फ्लैट के ऊपर भी छापेमारी की गई थी। दिल्ली में भी इनके कई प्रॉपर्टी हैं जो कहीं ना कहीं राहुल गांधी के लिए भी उपयोग में लाया जाता है और इनके 2 फ्लैट पर जो छापेमारी हुई थी उसमें 8 करोड़ उनसठ लाख रुपया कैश में बरामद हुआ था। एक फ्लैट जिसका ऑनर उस समय अंजनय को बताया जा रहा था, वो अंजन्य उसने 6 करोड़ 6 लाख रुपया के करीब उसके घर से मिला कैश में। और दूसरा एक और फ्लैट में छापेमारी की जिसका ऑनर राजेंद्र था और उसके घर से तकरीबन 2 करोड़ रुपए कैश में मिले। जब इन दोनों से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पूछताछ की और फिर ईडी की एंट्री हुई तो इन दोनों ने बताया कि ये पैसा उनका नहीं था, ये पैसा जो है ये डीके शिवकुमार का था। डीके शिवकुमार को भी ईडी ने इंक्वायरी के लिए कई बार बुलाया, लेकिन एक सबसे महत्वपूर्ण मामला जिसकी चर्चा अभी लंबे समय से हो रही है, राहुल गांधी और सोनिया गांधी से भी पूछताछ हुई है, mallikarjun kharge से भी पूछताछ हुई है, पवन बंसल से भी पूछताछ हुई है और यह मामला अभी ऐसा है जिसमें कभी भी राहुल गांधी और सोनिया गांधी का बेल कैंसिल हो सकता है, दोनों को मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जेल हो सकती है। उसमें कैसे डीके शिवकुमार और डीके शिवकुमार के भाई डीके सुरेश का इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि जो young Indian private limited company बनाई गई जिसके माध्यम से नेशनल हेराल्ड को एक्वायर किया गया, उस यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड में पैसा अलग-अलग जगहों से लगाया गया था। ईडी ने जब इसकी इंक्वायरी शुरू की तो जो दोनों कांग्रेस के नेता यानी कि mallikarjun kharge ने, पवन बंसल ने, यहां तक कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी ने ही बताया कि यह पैसा जो था ये कांग्रेस का पैसा था और उसी कांग्रेस के पैसे से कांग्रेस की उस संपत्ति को खरीदा गया। यानी कांग्रेस का पैसा का मतलब क्या कांग्रेस के कार्यकर्ताओं नेताओं के चंदे का पैसा था? यह पैसा चंदे की रकम से नहीं आई थी, क्योंकि इस पैसे में सबसे बड़ी भूमिका जो निभाया था ये डीके शिवकुमार के परिवार ने निभाया था। डीके शिवकुमार के भाई डीके सुरेश ने ईडी को बताया कि उन्होंने 25 लाख रुपए का डोनेशन दिया था यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड को। जब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और ईडी ने डीके सुरेश से पूछा कि जब आपको यह पता है कि यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड को टैक्स एग्जेम्पशन नहीं है, इसका जो बार-बार यह कहा गया था कि ये ट्रस्ट के तहत रजिस्टर्ड किया गया है, उसका कैंसिल कर दिया गया है लाइसेंस, तो आपने किस आधार पर इसको डोनेशन दिया? इसका जवाब इन लोगों के पास नहीं था। इसके साथ ही डीके सुरेश ने यह बताया कि डीके शिवकुमार ने भी डोनेशन दिए थे और यह डोनेशन ट्रांजैक्शन हुआ था जिसका रिकॉर्ड भी उनके पास है। इसीलिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और उसके बाद ईडी ने इनके 10 साल के पूरे परिवार के 10 साल के ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड मंगवाया था और पिछले दिनों दिल्ली में इन लोगों से पूछताछ भी हुई थी। यानी ये जो 1214 करोड़ रुपए की संपत्ति है, इसमें राहुल गांधी का भी शेयर है, जो यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड में इन लोगों ने 50 लाख से ऊपर की रकम दी थी। वही कारण है कि आज DK Shivakumar का पूरा परिवार rahul gandhi के घर पर बैठा हुआ है। rahul gandhi के सबसे चहेता नेताओं में जो पैसे देने वाले नेता हैं, जो करप्शन के जाल में फंसे हुए हैं, जिनके ऊपर तीन-तीन मामले चल रहे हैं, और यही नहीं जो बेल पर बाहर हैं, उसका पैसा rahul gandhi ने लिया और उसमें 1214 करोड़ में rahul gandhi की भी हिस्सेदारी है। और इसलिए अब जो कर्नाटक का चुनाव है वो दिलचस्प मोड़ पे आ गया है, क्योंकि rahul gandhi जिन मंचों से करप्शन के खिलाफ आवाज उठाने की बात कर रहे हैं, ये बार-बार कह रहे हैं कि कर्नाटक में जो सरकार बनेगी उनकी तो करप्शन फ्री हो जाएगा, 40% कमीशन की जो आरोप भारतीय जनता पार्टी पे वो लगा रहे थे उसमें अब एक नया एंगल सामने आ गया है, क्योंकि DK Shivakumar और डीके सुरेश को फिर से समन भेजा गया है और कोर्ट ने भी उन समन को कैंसिल करने से इनकार कर दिया है। यानी कि अब ये पूरा का पूरा परिवार जो अभी कर्नाटक के पॉलिटिक्स में सबसे हाईलाइटेड है, DK Shivakumar अभी कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं, ये करप्शन में इस तरह से इन्वॉल्व है कि पूरे कर्नाटक में इसकी शोर सुनाई देने लगी है। और चुनाव से पहले ही अब एक और छापा पड़ने वाला है इनके प्रीमाइसेस पर, जिसमें अभी जो चुनाव के समय में पैसे की हेरफेर हुई है, कैश बांटे जा रहे हैं, उस पर भी प्रहार होगा। यानी Congress corruption, DK Shivakumar, Rahul Gandhi, DK Suresh, mallikarjun kharge, ये जो सारे के सारे लोग हैं ये कहीं न कहीं करप्शन के मामले में इन्वॉल्व रहे हैं। और जहां कांग्रेस है वही करप्शन है। लेकिन rahul gandhi इस बेशर्मी से ईडी और सीबीआई का विरोध करते रहते हैं कि केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल भारत की सरकार यानी कि केंद्र की सरकार करती रहती है और इनको पॉलिटिकल वेंडेटा यानी राजनीतिक बदले की भावना से इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन ये रिकॉर्ड जो सामने में दिख रहे हैं कि एक एक फ्लैट से 8-8 करोड़ रुपया कैश बरामद होना, तीन-तीन सौ करोड़ रुपए का इनकम टैक्स वायलेशन यानी उतना पैसा पेंडिंग होना और हजार हजार करोड़ की संपत्ति एक एक नेता के पास होना, ये तो इशारा करता है कि कांग्रेस की सरकार अगर कर्नाटक में फिर बनी तो जो आरोप लग रहे हैं, जो बातें कही जा रही है, वही बात साबित होगी और वहां पर फिर से करप्शन तेज हो जाएगा। इसलिए कर्नाटक में चुनाव से पहले जिस तरीके से DK Shivakumar को पूरा का पूरा मामला खुल के सामने आया है, उससे तो यही लगता है कि rahul gandhi को अब वहां पर स्टेज पे मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।